हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? हम लोग लाइंस एंड Angles का इंट्रोडक्शन वीडियो देख चुके हैं। अब हम लोग एक्सरसाइज पर आते हैं और एक्सरसाइज के क्वेश्चन देखते हैं। तो जैसा कि आप पहला देख रहे हैं figure, in figure lines A B, ठीक है, A B and C D intersect at O. A B और C D straight line O पर इंटरसेक्ट कर रही हैं और ए ओ सी और बी ओ ई का सम दिया गया है 70 degree and B O D कितना दिया गया है 40 डिग्री। फाइंड क्या करना है, B O E and reflex of C O E. ठीक है, देखते हैं हम लोग इस क्वेश्चन को कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ठीक है, देखिए ए ओ सी ये एंगल और बी ओ ई ये एंगल, इन दोनों Angles का सम कितना है 70 डिग्री, हमने बोल दिया, ठीक है 70 है। बी ओ डी कौन सा एंगल है, ये एंगल, बी ओ डी कितना दिया था 40 डिग्री, हमने बोल दिया बी ओ डी 40 है। अब हमें बताना है ये एंगल। अब हमने देखा जो बी ओ डी एंगल है और जो ए ओ सी एंगल है, जो बी ओ डी एंगल है और जो ए ओ सी एंगल है, ये दोनों एंगल क्या है, एक दूसरे के वर्टिकली अपोजिट हैं। तो हम ये भी बोल देंगे ए ओ सी और बी ओ डी क्या होगा, दोनों एंगल इक्वल। क्यों? क्योंकि वर्टिकली अपोजिट हैं। ए ओ सी की वैल्यू हमें पता है, ए ओ सी कितना है 40 डिग्री, हमने बोल दिया। अब देखिए बी ओ डी अगर 40 है तो ए ओ सी अपने आप 40 डिग्री हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वर्टिकली अपोजिट हैं और वर्टिकली अपोजिट एंगल हमेशा क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अब जो हमारी इक्वेशन ये थी A O C plus B O E is equal to seventy, यहाँ पर हमें ए ओ सी की वैल्यू पता चल गई। ठीक है, ए ओ सी की वैल्यू हम लोग क्या रख देंगे, 40 डिग्री रख देंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि बी ओ ई कितना है, 30 डिग्री है। अब देखिए जब हमने बी ओ ई की वैल्यू 30 डिग्री पता कर ली, ठीक है, तो हमने बोल दिया बी ओ ई कितना होगा 30 डिग्री। क्यों? क्योंकि हमसे क्वेश्चन में बी ओ ई की वैल्यू बोली गई थी, हमने बता दिया B O E is equal to thirty degree. ठीक, अब हमें क्या बताना है, सी ओ ई का रिफ्लेक्स बताना है। तो आप समझिए किसी भी एंगल का आपसे अगर रिफ्लेक्स बोला जाए तो आप टोटल एंगल 360 से उसे माइनस कर दोगे। मीनिंग अगर आपसे रिफ्लेक्स ऑफ सी ओ ई बोला गया है तो आप 360 माइनस सी ओ ई कर देंगे। सी ओ ई एंगल कौन सा है, ये एंगल। ठीक, अब देखिए ये तीनों एंगल क्या है, 180 होंगे, स्ट्रेट लाइन है। ठीक है, तो A O C plus B O E plus C O E is equal to one eighty. क्यों? क्योंकि A O B is a straight line. A O C आपको पता है, ठीक है, बी ओ ई आपको पता है, सी ओ ई बताना है। ठीक है, तो सी ओ ई कितना आ जाएगा 110। ठीक, अगर C O E 110 degree है तो देखिए रिफ्लेक्स एंगल होता क्या है, यहाँ से आज फिगर से आप समझ लीजिए। सी ओ ई अगर कितना है, सी ओ ई की अगर हम बात करें, सी ओ ई हमें पता है, ठीक है, सी ओ ई कितना है 110, तो ये जो एंगल है, ठीक है, ये क्या होगा, ये रिफ्लेक्स होगा सी ओ ई का। तो इसे हमें पता करना है तो क्या करेंगे, 360 से माइनस, हमने 360 से माइनस कर दिया तो कितना आ जाएगा 250 आ जाएगा। कितना आ जाएगा इसका आंसर 250। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In figure lines X Y, ठीक है, आप देख रहे हैं एक्स वाई है X axis and M N, ठीक है, एम एन ये जो आई है transversal, M N intersect at O, क्या कर रहे हैं ये ओ पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। ठीक है, आप देख पा रहे हैं ना, ये ओ पर क्या कर रहा है, यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहा है ओ के पॉइंट पर, इंटरसेक्ट एट ओ।
If P O Y is equal to ninety degree and A ratio B is a two ratio three. देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, रेशियो दिया गया है कि ए रेशियो बी क्या है, टू रेशियो थ्री है। ठीक है, देखिए ये ए और बी, ठीक है, इन दोनों में एक तरीके का रेशियो दिया गया है कि टू रेशियो थ्री है। हमें सी बताना है। अब देखिए पी ओ आई कितना है, 90 डिग्री, कोई बात नहीं। ए को हम बोल देते हैं टू एक्स और बी को क्या बोलते हैं, थ्री एक्स, क्योंकि कभी भी अगर रेशियो रहता है तो मल्टीपल्स में इक्वल ही आता है, जितने ए होंगे उतने ही क्या होगा, बी होंगे। ठीक है, अब ये टू टाइम्स होगा वो थ्री टाइम्स होगा, समझ में आ रहा है। ए की वैल्यू टू है और बी की वैल्यू थ्री, अगर ए टेन होंगे तो बी भी टेन होंगे, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी ट्वेंटी और बी की वैल्यू थर्टी। अब हम बोल दिया ए को हमने टू एक्स और बी को क्या बोल दिया थ्री एक्स, समझ में आ रहा है। अब इन्हें ऐड करने पर कितना आएगा नाइन्टी, क्योंकि हम जानते हैं ए और बी, ठीक है, ये कौन से राइट एंगल को बना रहे हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है, राइट एंगल को बना रहे हैं और बी कितना आ जाएगा नाइन्टी, हमने नाइन्टी कर दिया तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई एट्टीन। एक्स की वैल्यू एट्टीन आने का मतलब कि ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से थर्टी सिक्स और बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी फिफ्टी फोर। समझ में आ रहा है, ए थर्टी सिक्स और बी कितना आ गया फिफ्टी फोर। ठीक है, दोनों एंगल्स को हमने पता कर लिया। अब देखिए यहाँ पर ये जो सी है, हमें क्या बताना है, सी की वैल्यू बतानी है। देख लीजिए आप एक बार, हमने इरेज कर दिया, हमें कौन सी वैल्यू बतानी है, सी की वैल्यू। ठीक है, अब यहाँ पर ये पी ओ एम ये एंगल दिख रहा है आपको, और पी ओ वाई ये दोनों एंगल दिख रहे हैं, ये दोनों एंगल का जो सम है ये एंगल, ठीक है, देखिए फिर से एक बार, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये जो एंगल है ये सी का क्या है, ये सी के इक्वल ही होगा, क्यों, क्योंकि ये वर्टिकली अपोजिट है। तो इन दोनों का क्या कर लेते हैं हम, सम कर लेते हैं। ठीक, तो कितना आ जाएगा 126 डिग्री, कितना आ जाएगा 126 डिग्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In figure P Q R is equal to P R Q then prove that P Q S is equal to P R T. देखते हैं, ठीक है, हमने क्या किया, देखिए पी क्यू एस, ये पी क्यू एस है और पी क्यू आर ये 180 होंगे लीनियर पेयर, ठीक है, कोई बात नहीं, लिख दिया। पी आर क्यू ये एंगल और पी आर टी ये एंगल, ये भी लीनियर पेयर होंगे, 180 हमने लिख दिया। ठीक, अब हमें बताया क्या गया है, गिवन है P Q R is equal to P R Q, ठीक है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पर रख देते हैं, पी क्यू आर के प्लेस पर क्या करते हैं हम पी आर क्यू रख देते हैं। तो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने से हमें पता चला कि पी क्यू एस क्या होगा, पी आर टी के इक्वल होगा। ठीक है, समझ पा रहे हैं आप बहुत ही अच्छे से। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, एक्स प्लस वाई, जो एक्स प्लस वाई है वो डब्ल्यू प्लस जेड के इक्वल है। हमें प्रूफ करना है कि ए ओ बी क्या है, स्ट्रेट लाइन है। अब हमें ये पता है ये जो टोटल एंगल है ये हमेशा 360 होगा। क्या है, हमें पता है ये कितना है, हम इसकी वैल्यू जानते हैं 360 हो, हम ये भी जानते हैं कि ये एंगल क्या होगा, एक्स वाई डब्ल्यू जेड के इक्वल होगा। तो हमने क्या कर दिया, X plus Y W plus Z is equal to three sixty, क्योंकि ये कंप्लीट एंगल है 360 होता है, लिख दिया।
अब आप बताइए क्या हम x plus Y को w plus Z लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। या w plus Z को x plus Y लिख सकते हैं। हमने w plus Z को यहाँ क्या लिख दिया, x plus Y, क्योंकि गिवन है। तो क्या आ जाएगा, two times x plus y is equal to कितना आ जाएगा, थ्री सिक्सटी। हम बोल सकते हैं x plus Y कितना आ जाएगा, वन एट्टी। अगर x plus Y one eighty है तो ये लीनियर पेयर है, इसकी मीनिंग क्या है, ये एक स्ट्रेट लाइन। ठीक है, तो हम लोगों ने इस तरीके से प्रूव कर देंगे ये क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। ठीक है, और इसके बाद हम लोगों का लास्ट क्वेश्चन होगा six. In figure P O Q, ठीक है, आपको दिख रहा है पी ओ क्यू, ठीक है, P O Q is a line, ray O R is perpendicular, O R क्या है, परपेंडिकुलर है, to line P Q, P Q पर क्या है, ये परपेंडिकुलर है। ठीक है, आपको समझ में आ रहा है, पी क्यू पर क्या है, परपेंडिकुलर है। ठीक है, O S is another ray line line rays O P and O R. ठीक है, O P and O R पर क्या कर रहा है, ओ आर लाई कर रहा है। हमें प्रूफ क्या करना है, ये गिवन है कि जो हमें प्रूफ करना है, प्रूफ करना है R O S is equal to one by two times Q O S minus P O S. तो देखिए कभी भी इस तरीके का क्वेश्चन आता है तो आप कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए जो क्यू ओ एस है हमने उसे लिख दिया, क्यू ओ एस है और पी ओ एस है। अब हम यहाँ पर आकर देखते हैं कि क्यू ओ एस है क्या, तो हमें पता चला क्यू ओ एस ये है। हमने देखा कि जो Q A, Q O S है इसे हम ये भी लिख सकते हैं Q O R plus R O S. लेकिन हम ये भी सोचेंगे कि ये लिखने से क्या प्रॉफिट। हमने कहा कि अगर Q O S, Q O R और आर ओ एस के फॉर्म में इसे हम लिख दें तो हमें यहाँ पर आर ओ एस मिल जाएगा, जो हमें एल एच एस में प्रूव करना है। हमने कहा भैया लिख दो जल्दी, Q O R plus R O S लिख दिया। उसके बाद हमने देखा, ठीक है, उसके बाद हमने देखा और क्या है, पी ओ एस। क्या है, पी ओ एस। ठीक है, देखिए पी ओ एस कौन सा है, पी ओ एस ये। हमने कहा अगर हम इसे भी लिख लें आर ओ एस के फॉर्म में तो बहुत अच्छा होगा। तो हमने पी ओ एस को क्या लिख दिया, पी ओ आर। ध्यान से देखिए क्या लिखा, P O R minus R O S. भाई ये टोटल एंगल है, इससे अगर हम इस पार्ट को माइनस कर देंगे तो ये बचेगा। हमने पी ओ एस को ये लिख दिया, P O R minus R O S. ठीक है, यहाँ पर अब देखिए, ठीक है, फिर से ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है ये। देखिए क्या किया गया यहाँ पर, ये जो क्यू ओ आर है, ठीक है, ये क्यू ओ आर ये कितना है, 90 डिग्री है। क्यू ओ आर कितना है, 90 डिग्री है, और पी ओ आर कितना है, 90 डिग्री है। तो ये 90 और 90 क्या हो जाएंगे, कैंसिल। आर ओ एस और आर ओ एस क्या आ जाएगा, two times R O S, two और टू कैंसिल हो जाएंगे, कितना आ जाएगा, आर ओ एस। ठीक है, हेंस प्रूव्ड, हमने इसे प्रूव कर लिया। लास्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का लास्ट है। In figure P Q and R S, ठीक है, P Q and R S, ठीक है, देख रहे हैं आप पी क्यू, ठीक है, P Q and R S are two mirror. यहाँ पर पी क्यू और आर एस क्या है, ये दो मिरर हैं, ये पी क्यू मिरर और इसके बाद ये आर एस मिरर, दो।
मिरर है placed parallel to each other and incident ray A B ठीक है, ये आप देख रहे होंगे, ये जो रेड से ए बी क्या हुआ, इस पे आती है। Strikes the mirror P Q P Q पर क्या किया, स्ट्राइक किया एट बी बी पॉइंट पर स्ट्राइक किया और रिफ्लेक्ट कर गई, ठीक है, और क्या हुआ उसके बाद रिफ्लेक्ट कर गई और ये सी डी से, ठीक है, reflect at B the reflected ray moves along the path B C ठीक है, देख रहे हैं आप बी सी से, ठीक है, and strike the mirror R S at C R S पर किस पॉइंट पर, सी पर, and again reflected back along C D और सी डी से क्या हुआ, रिफ्लेक्ट हो गए, ठीक है, आप समझ पा रहे होंगे यहाँ पर एक रे ए बी ऐसे आई और बी पर रिफ्लेक्ट होकर ये आर एस मिरर पर आई और सी डी से रिफ्लेक्ट हो गई, ये पी क्यू और आर एस दो मिरर हैं। अब देखिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले समझने की कोशिश करिएगा, हमने बी ई क्या कर लिया, एक परपेंडिकुलर ड्रा कर लिया पी क्यू के, और सी एफ क्या किया, एक परपेंडिकुलर ड्रा कर लिया, ठीक। अब देखिए परपेंडिकुलर ड्रा किया तो दो एंगल हमें मिले, एक एंगल ये फोर और थ्री, यहाँ पर हमने वन और टू नेमिंग कर दी। अब आपने पढ़ा होगा साउंड चैप्टर में नाइन्थ में, टेंथ में तो आप इसे डीप में पढ़ेंगे ही, नाइन्थ में आपने साउंड में पढ़ा होगा, ये थ्री और फोर इक्वल होंगे, वन और टू इक्वल होंगे, क्यों? क्योंकि ये एंगल ऑफ इंसिडेंट है और ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, ठीक। तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं angle one is equal to angle two, ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट, क्यों? क्योंकि angle of incident is equal to angle of reflection. इसी तरीके से थ्री और फोर भी इक्वल होंगे, ठीक है। और हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि जो एंगल टू होगा वो एंगल थ्री के इक्वल होगा, क्यों? क्योंकि अल्टरनेट एंगल, ठीक है, समझ में आ रहा। वन अगर फोर के इक्वल है, हमने दोनों में टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गया वन प्लस वन लिख सकते हैं, फोर प्लस फोर लिख सकते हैं। वन अगर टू के इक्वल है तो हमने वन को टू लिख दिया और फोर को क्या कर दिया थ्री। अब वन प्लस टू जो है वो थ्री प्लस फोर के इक्वल है, ठीक है। तो from equation first and second हम बोल सकते हैं कि ये दोनों एंगल आपस में इक्वल हैं और ये तभी हो सकता है जब ए बी और सी डी क्या हो आपस में पैरेलल हो, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये सारे क्वेश्चन देख लिए पहली एक्सरसाइज के। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आया है आपको तो कमेंट में बता सकते हैं। लाइक करना आपको नहीं भूलना है, सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए।